हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। मुद्दा ज़रा गंभीर है, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा। खास करके अगर आपने बीएड किया है या फिर सिक्स टू एट में नियुक्त होना चाहते हैं तो ज़रूर देखिएगा। सुबह में ही हम लोगों ने आपको दिखाया था कि माध्यमिक विद्यालयों यानी कि कक्षा नौ से लेकर बारह तक पद बहुत ज़्यादा है, प्राइमरी विद्यालयों में एक से पाँच तक पद बहुत ज़्यादा है, लेकिन कक्षा छः से आठ तक पूरे बिहार में केवल सारी कैटेगरी को मिलाकर 1745 ही पद दिए गए हैं। इस पर आप में से ही बहुत सारे लोगों का मैसेज भी आया, कमेंट भी आया कि ये आंकड़ा दरअसल गलत दिया गया है। कुछ लोग कह रहे थे कि इनको प्रिंट करने में मिसप्रिंट हुआ है, इनको 17,450 देना चाहिए था, या फिर कुछ लोग कह रहे थे कि जब केवल मुजफ्फरपुर ज़िले में ही आपको 2500 के करीब में रिक्तियाँ हैं सिक्स टू एट में, तो फिर केवल 1745 का आंकड़ा कहाँ से आ गया। ठीक है, इसी पे हम लोग कुछ आंकड़े कई अखबारों को दिखाएंगे, कई अलग-अलग जिलों के दिखाएंगे, ताकि आपके भी आंखें खुले कि आखिरकार इस बहाली में क्या होने जा रहा है। उसको देखने के बाद आप लोग को सारा अंदाज़ा हो जाएगा। उसके बाद आप कभी नहीं कहेंगे कि मिसप्रिंट हुआ है या कुछ हुआ है। यहाँ देखिए नीचे क्या लिखा हुआ है, ये प्रभात खबर की खबर है, इसलिए मैंने प्रभात खबर को ही कोट किया है। नीचे की तरफ लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं प्रभात खबर लिखा है 25 अप्रैल 2023। मध्य स्कूलों में सबसे कम 1745 पद। शिक्षा विभाग को जिलेवार मिले आंकड़ों में सबसे हैरत में डालने वाली रिक्तियां मध्य स्कूलों की है। यहाँ केवल 1745 पद ही रिक्त मिले हैं, जबकि यहाँ रिक्तियां इससे कई गुना ज़्यादा बताई जा रही हैं। सूत्र बताते हैं कि कक्षा 6 से 8 वाले स्कूलों में अधिकतर पद प्रमोशन से भरे जाने हैं, इसलिए शिक्षा विभाग ने पदों को सुरक्षित रखा है, उसे सीधी भर्ती की प्रक्रिया में शामिल नहीं किया गया है। दरअसल प्राइमरी के शिक्षकों को नियमानुसार प्रमोशन देना है, हालांकि अभी इस पर रोक लगी है। फिलहाल प्रमोशन के लिए पद सुरक्षित रखे गए हैं, यानी कि जितने भी पद हैं उससे पहले आप लोग को पद दिखा देते हैं, फिर एनालिसिस करते हैं। कई जिलों के अलग-अलग जो पद हैं उन पदों को हम लोग आपको दिखाते हैं ताकि आप लोग को भी अंदाज़ा मिले क्या। ये देखिए कि दरभंगा की रिक्तियाँ हैं, ठीक है। आप लोग मुजफ्फरपुर की देखे होइएगा, दरभंगा के भी दिखाते हैं। जरा दरभंगा की रिक्तियों में सिक्स टू एट में पद देखिए कितने पद है। दरभंगा में सिक्स टू एट में हिंदी में पाँच सौ उनतीस पद खाली हैं, उर्दू में दो सौ अंठावन पद खाली है, संस्कृत में तीन सौ चौरानवे पद खाली है, अंग्रेजी में चार सौ अड़सठ है, गणित विज्ञान में तीन सौ अठहत्तर है और सामाजिक विज्ञान में एक सौ नौ पद खाली है। ये दरभंगा के लिए है, ठीक है। इसी तरह से आप वन टू फाइव या अन्य विषयों के पद रिक्त पद भी देख सकते हैं, लेकिन मूल बात हम यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं, ठीक है, सिक्स टू एट की। तो हम दिखा रहे हैं आपको कि सिक्स टू एट में दरभंगा में इतने पद विषयवार खाली लिखे गए हैं, ठीक है। कुछ लोग कहते हैं कि मुजफ्फरपुर का इसी तरह से चलिए, ठीक है, अच्छी बात है, मुजफ्फरपुर का भी आप लोग को दिखा देते हैं। ये देखिए मुजफ्फरपुर का आंकड़ा है, ठीक है। मुजफ्फरपुर में भी सिक्स टू एट में आपको लगभग लगभग पच्चीस सौ सीट खाली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिसमें हिंदी में एक सौ चौवन सीट खाली है, उर्दू में छियासी, संस्कृत में 115 सीट, अंग्रेजी में चौवन सीट, गणित विज्ञान में 1001 सीट खाली है और सामाजिक विज्ञान में ग्यारह सीट खाली है। ये मुजफ्फरपुर का आंकड़ा है। अब बात यह है कि केवल मुजफ्फरपुर और दरभंगा को मिलाकर अगर सिक्स टू एट में आप लोग भी देख रहे होइएगा कि लगभग पाँच हज़ार पद खाली हैं केवल मुजफ्फरपुर और दरभंगा को मिला के, तो बिहार के अड़तीसों जिलों को मिला के सिक्स टू एट में केवल सत्रह सौ पैंतालीस पद कैसे खाली रह गए? ठीक है, इसका जवाब खुद इस पेपर में लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है कि प्रमोशन के लिए सिक्स टू एट में जितने भी उपलब्ध पद हैं सारे पदों को प्रमोशन के लिए रिजर्व कर दिया गया है। प्रमोशन किनका होना है? मतलब कि पूर्व में जो लोग नियोजित है, यानी कि 2006 से लेकर आज तक जितने भी लोगों का नियोजन हुआ है उन लोगों के लिए चांदी ही चांदी है, क्योंकि इन लोगों के लिए सरकार ने पिटारा खोल दिया है। जो लोग नौकरी में हैं इन लोगों को दोबारा नौकरी में आने का पिटारा कैसे खोला गया है, सो देखिए। पहला, अगर इनको राज्यकर्मी का दर्जा चाहिए तो राज्यकर्मी का दर्जा मिल जाएगा कि अगर ये बीपीएससी का एग्जाम देते हैं, ठीक है, और बीपीएससी के एग्जाम को क्वालिफाई कर लेते हैं तो इन लोगों को राज्यकर्मी का दर्जा मिल जाएगा, वेतन भी बढ़ जाएगा। ये तो पहला तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि अगर इनको इस एग्जाम में ये फेल भी हो जाते हैं, ठीक है, तो इनको सिक्स टू एट में प्रमोशन मिल जाएगा, ठीक है, सिक्स टू एट में प्रमोशन मिल जाएगा। सिक्स टू एट में कैसे प्रमोशन मिलेगा? क्योंकि नियम है कि जो लोग वन टू फाइव में काम कर रहे हैं और एक निश्चित अवधि होती है, शायद वो बारह साल का समय है कि बारह साल का पीरियड पूरा हो जाता है, तो उस पीरियड के बाद वन टू फाइव के टीचर को सिक्स टू एट में प्रमोशन मिल जाता है। अब सिक्स टू एट में अगर प्रमोशन देना है आपको तो पद खाली रहेगा तब तो प्रमोशन दीजिएगा। इसी का नतीजा है कि सिक्स टू एट में जितनी भी खाली पदें गई हैं पूरे सारे जिलों को मिलाकर सबको रिजर्व में रख लिया गया है और खाली पद केवल सिक्स टू एट में पूरे राज्य में हर एक विषय को मिलाकर केवल 1745 पद दिए गए हैं। और इस 1745 पदों में आधे पद तो महिलाओं के लिए आरक्षित है, यानी कि आप कह सकते हैं कि लगभग लगभग 900 पद तो केवल महिलाओं के लिए आरक्षित हैं इसमें, ठीक है, लगभग लगभग 900 पद महिलाओं के लिए आरक्षित हैं। अब बचे कितने पद? अब बचे भी 900 पद लगभग, ठीक है। अब इन 900 पदों में प्रत्येक विषय बार आप डिवाइड कीजिए, यानी कि आप गणित विज्ञान में बांट लीजिए, सामाजिक विज्ञान में आप बांट लीजिए, इसके बाद आप संस्कृत में बांट दीजिए, ठीक है, इसके बाद आप हिंदी में बांट दीजिए, इसके बाद आप इंग्लिश में बांट दीजिए, उर्दू में बांट दीजिए, बांग्ला में बांट दीजिए, अलग अलग विषयों में बांट दीजिए। कहने का मतलब 900 पदों को अगर आप पाँच पाँच से छः में बांटिएगा, सब्जेक्ट में बांटिएगा, तो लगभग लगभग उसमें भी क्या है कि आरक्षण भी देना है, ठीक है। आपको पता है कि अगर एक विषय में मुश्किल से अगर 200 सीट आई, ठीक है, आपको पता है कि 900 को आपको बांटना है लगभग पाँच से छः विषयों में बांटना है तो एक विषय में बड़ी मुश्किल से 200 सीटें आएंगी। इस हिसाब से जो अखबार में छपा है केवल उसी के आधार पर बता रहे हैं, बाद में सरकार क्या करेगी मुझे नहीं पता है। तो यहाँ पर आप लोग देखिए कि एक विषय में अगर 200 सीटें आई तो इन 200 सीटों में से क्या है कि जनरल के लिए सीट निकालना है, फिर ईडब्ल्यूएस के लिए सीट निकालना है, फिर एससी के लिए, फिर एसटी के लिए, फिर ईबीसी के लिए, फिर बीसी के लिए, फिर फ्रीडम फाइटर के लिए, ठीक है, फिर दिव्यांग के लिए। इतने तरह के कोटा को निकालने के बाद अब प्रत्येक कोटा में 200 सीटों में मुझे लगता है मुश्किल से शायद 30 या 40 सीटें ही प्रत्येक कोटा में आए, अगर केवल 1745 ही पद रहेंगे तो। अब अभ्यर्थी हैं तीन से चार लाख और सीटों की संख्या है कि अगर विषय बार डिवाइड कर दिया जाए तो प्रत्येक कैटेगरी में अंतिम आरक्षण मिलाने के बाद मुश्किल से तीस से चालीस सीटें ही बचेंगी। अब तीन चार लाख स्टूडेंट है, एक कैटेगरी में तीस से चालीस सीटें बचेंगी तो इसमें अभ्यर्थियों का क्या होगा? ठीक है, यही बात मैं सुबह में कहे थे तो आप लोग कह रहे थे कि कुछ लोग कहते हैं कि मिसप्रिंट कर दिया है, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं सरकार आप ही गलत बता रहे हैं कि केवल केवल मुजफ्फरपुर में इतना खाली है तो इतना क्यों। अरे भाई सही बात है, खाली है, मुजफ्फरपुर में लगभग पच्चीस सौ सीट खाली है, हम कहाँ इनकार कर रहे हैं। दरभंगा में भी लगभग तीन हज़ार के करीब में सीट खाली है, तो हम इससे कहाँ इनकार कर रहे हैं। लेकिन ये सारे पद किसके लिए रिजर्व कर दिए गए हैं? ये सारे पद रिजर्व कर दिए गए हैं प्रमोशन के लिए, यानी सिक्स टू एट में तो आपको पद ही नहीं दिए गए। पद कहाँ दिए गए हैं? तो वन टू फाइव में पद आपको दिए गए हैं, सतासी हज़ार दो सौ बाईस पद वन टू फाइव में है। और आपको पता है कि वन टू फाइव में आवेदन करने के लिए छठे चरण में बीएड को भी मौका मिला था और डीएलएड को भी मौका मिला था, लेकिन बाद में ऐसा हुआ कि छठे चरण के बाद बिहार से अति उत्साही डीएलएड के कुछ छात्र कुछ छात्रों में जिनका जिनमें धनंजय कुमार प्रमुख नाम शामिल है, सुप्रीम कोर्ट में ये याचिका करता है बीएड को बाहर करवाने के लिए। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में बिहार से केस किया हुआ है और इस केस का फैसला अभी तक नहीं आया है। बार बार बोल रहे हैं कि क्या आएगा फैसला, इसी के अधीन सारी नियुक्ति प्रक्रिया है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने कमेंट करते हुए स्पष्ट रूप से वहाँ जज साहब ने कह दिया था कि पूरे देश में किसी भी राज्य में किसी भी तरह की शिक्षक नियुक्ति जो होगी, जब तक सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं आ जाता है, सारी भर्ती प्रक्रिया सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के अधीन होगी। इसका मतलब यह भी होगा कि भले बिहार में राज्य सरकार बीएड को शामिल करते हुए सातवें चरण की नियुक्ति की प्रक्रिया को शुरू भी करवा देती है, और अगर कुछ ऊंच नीच हो गया बीएड के साथ सुप्रीम कोर्ट में, तो उसका प्रभाव बिहार पर भी स्पष्ट रूप से पड़ेगा, क्योंकि ऐसा मैंने नहीं कहा है, ऐसा आपके जज साहब ने खुद कहा है। विश्वास नहीं हो तो 10 जनवरी, 11 जनवरी और 12 जनवरी का जो सुप्रीम कोर्ट में लाइव सुनवाई था उसको आप लोग उठा के देख सकते हैं। मुझे पता है कि उससे सुनने में रुचि नहीं होगी, क्योंकि बहुत लोगों को समझ में भी नहीं आएगा कि उसमें जज साहब ने क्या बोला, लेकिन उसमें उन्होंने स्पष्ट रूप से यही बोला था कि आपको बहाली करवाना है तो करवाइए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बहाली जो भी आप करवाइएगा, वो जो हम फैसला देंगे उस बहाली पर इस फैसले का प्रभाव अवश्य रूप से पड़ेगा, ठीक है। तो बीएड के लिए तो एक दोहरे संकट की बात है कि एक तो पद कम है, सिक्स टू एट में केवल 1745 पद है, कैटेगरी वाइज और विषय वाइज डिवाइड कीजिएगा तो एक कैटेगरी में मुश्किल से 30 से 40 पद ही मिलेंगे, ठीक है। और 30 से 40 पद कहने का क्या मतलब है, सो आप भी समझ रहे हैं। और वन टू फाइव में सीटें इतनी ज़्यादा हैं तो वहाँ आप रहिएगा या नहीं रहिएगा इस बात पे संशय है, ठीक है। तो इंतज़ार तो करना ही पड़ेगा, डर तो लगता ही है। बीएड वाले बहुत सारे अभ्यर्थी कमेंट करते हैं कि सर क्या होगा नहीं होगा, हम भी कुछ नहीं कर सकते हैं। आपके जो जज साहब हैं उनको कोरोना हो गया था, इसलिए वो फैसला अभी भी नहीं दे पाए हैं। और फैसला तो तीन महीने के अंदर दे देना चाहिए था, लेकिन आप लोग को भी पता है तीन महीना क्या कहे, साढ़े तीन महीने की अवधि बीतने जा रही है और अभी तक ये फैसला नहीं आ पाया है। और जैसी स्थिति लग रही है उस स्थिति के अनुसार अभी एक महीना और लग सकता है कम से कम फैसला आने में। और 20 मई के बाद सुप्रीम कोर्ट में गर्मी की छुट्टियां होने वाली हैं, तो गर्मी की छुट्टियों में वैसे भी फैसला आने की संभावना नगण्य हो जाती है, क्योंकि सारे जज उठ के चले जाते हैं, फैसला वगैरह नहीं सुनते हैं। हालांकि पिछले साल हमें बताया गया है कि गर्मी की छुट्टियों में भी कुछ फैसले दिए गए हैं, तो शायद देना हो तो दे दे, लेकिन आप ऐसा नहीं मान सकते हैं कि गर्मी की छुट्टियों में फैसले दिए ही जाएंगे, ठीक है। तो ये है बात कि 1745 पद क्यों है सिक्स टू एट में। बाकी आगे जो करना होगा राज्य सरकार को करना होगा। आप लोग खैर तैयारी कीजिए, सिक्स टू एट में जमकर तैयारी कीजिए, क्योंकि अब केवल प्रत्येक कैटेगरी में तीस तीस सीटें ही, तीस से पचास सीटों के करीब में ही इस हिसाब से देखने को मिलेगी। बहुत से बहुत होगा तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन अगर आंकड़ा 1745 का रह गया तो इस हिसाब से प्रत्येक कैटेगरी में तीस से पचास सीटें ही देखने को मिलेगी प्रत्येक विषय में, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फिर से मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.